Hey guys, welcome back to my channel and you're watching
C C C creative crafts and cooking by Priya. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मार्केट स्टाइल पाव भाजी की रेसिपी, लेकिन इसको बनाया है मैंने अपने स्टाइल में। आप इसका टेक्सचर देखिए, कलर देखिए। ये जो कलर है ये आर्टिफिशियल कलर नहीं है, मीन्स हमने कोई भी कलर ऐड नहीं किया है। नेचुरली हम ये कलर कैसे लेकर आ सकते हैं भाजी में। साथ ही साथ इसका ये जो टेक्सचर आप देख रहे हैं एकदम परफेक्ट वाला, ये हम घर में किस तरह से बना सकते हैं। अक्सर आप क्या-क्या मिस्टेक करते हैं घर में जब आप पाव भाजी बनाते हैं, ये सब कुछ डिस्कस करूंगी मैं आज के इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर अभी भी कोई डाउट आपके रह जाते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइए। ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं आज का video. Let's get started with first step. सबसे पहली चीज़, जब भी आप पाव भाजी बनाते हैं तो आपको या तो यूज़ करना है तवा, अगर तवा नहीं है तो आपको जो कढ़ाई यूज़ करनी है उसका सरफेस फ्लैट होना चाहिए। मीन्स जो गोल कढ़ाई होती है उसमें आपकी भाजी कभी भी अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए आपको ज़रूरी है कि फ्लैट सरफेस की ही कढ़ाई आपको यूज़ करनी है। नेक्स्ट स्टेप कि जब भी हम भाजी बनाते हैं तो बटर का तो यूज़ करते ही करते हैं, बटर मस्ट होता है भाजी में। तो जब भी आप बटर कढ़ाई में डालते हैं उसके साथ साथ ऑयल ज़रूर डालिए, क्योंकि बटर जल जाता है तो उसमें वो सारा बटर भी वेस्ट हो जाता है और साथ ही साथ थोड़ी जलने की सी स्मेल आती है, इसलिए बटर के साथ ऑयल डालना कभी भी ना भूलें। साथ में मैंने यहाँ पर ऐड किया है थोड़ा सा ज़ीरा, और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे कुछ चॉप्ड किए हुए अनियन, गार्लिक यानी कि लहसुन और प्याज। आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर लहसुन और प्याज को चॉपर में चॉप करने के बाद यूज़ करूँगी। बाज़ार की जो पाव भाजी होती है उसमें लहसुन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पड़ी होती है, तो मैंने यहाँ पर लगभग पंद्रह कली लहसुन की यूज़ की है। आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो बटर हमने गरम किया था जिसमें ज़ीरा डाला था, उसी में हमने प्याज और लहसुन ऐड कर दिया है। हम इसको फ्राई कर लेते हैं। जैसे ही हमारी अनियन फ्राई हो जाएगी उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे कैप्सिकम। तो जो शिमला मिर्च है, प्याज है, टमाटर है, इसको हमें चॉप कर कर ही यूज़ करना है। शिमला मिर्च को भी आप पहले डिसीडेड कर दीजिए, मीन्स उसके बीज निकाल दीजिए। उसके बाद आप चाहें तो इसको बारीक बारीक चाकू की सहायता से काट भी सकते हैं, लेकिन काम थोड़ा इजी हो जाए तो मैं तो हमेशा चॉपर में ही इस तरह से चॉप कर लेती हूँ और एक परफेक्ट टेक्सचर आ जाता है जो मेरे को चाहिए होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शिमला मिर्च भी एकदम बारीक बारीक चॉप हो गई है।
उधर हमारी प्याज भी अच्छे से पक गई है, तो बस अब प्याज के साथ आप शिमला मिर्च भी ऐड कर दीजिए, इसको भी अच्छे से पकने दीजिए और फिर हम करेंगे अपना नेक्स्ट प्रोसेस। तब तक मैं आपको बता देती हूँ कि इसके अंदर और जो भी सब्जियाँ हैं वो हम उबाल कर डालने वाले हैं ताकि हमारी मेहनत थोड़ी कम लगे और टेक्सचर काफ़ी अच्छा है। तो मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ पहले से ही उबाल कर रखी हुई थी। आप इनका कलर देख सकते हैं, ये बिल्कुल रेड है, लेकिन इसमें हमने कोई भी कलर ऐड नहीं किया है। इसका कलर इतना बढ़िया है, इसके लिए मैंने यहाँ पर चुकंदर ऐड की है। तो मैंने यहाँ पर उबाली हुई सब्जियों में लिया है आलू, मटर, गाजर और चुकंदर, जिसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस करके उबलने के लिए रख दिया था नमक डालकर। और आप इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो बढ़िया कलर आए भाजी में, इसके लिए आप थर्ड टिप यूज़ कर सकते हैं चुकंदर। जब भी भाजी बनाएं एक चुकंदर ज़रूर डाल दीजिए, भाजी में आपका नेचुरल कलर आएगा। इधर प्याज और शिमला मिर्च अच्छे से कुक हो गए थे, तो मैंने पाँच से छः टमाटर भी चॉप करके इसमें ऐड किए हैं। ये आपको चॉपर में चॉप करके ही ऐड करने हैं, इसकी ग्रेवी बनाकर ऐड मत कीजिए, अदरवाइज़ टेक्सचर अच्छा नहीं आएगा। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है कश्मीरी लाल मिर्च, सूखा धनिया पाउडर, नमक, गरम मसाला और साथ में two tablespoon pav bhaji masala. Pav bhaji masala और कश्मीरी लाल मिर्च पाव भाजी की जान होती हैं, इसको आप एकदम बढ़िया तरह से ऐड कीजिए। कश्मीरी लाल मिर्च भी पाव भाजी को एक अच्छा कलर देने में बहुत हेल्प करता है। अब आप यहाँ पर सारी उबली हुई सब्जियाँ डाल दीजिए। नेक्स्ट इसमें हमने ऐड की है गोभी। तो आपको ध्यान देना है गोभी को हमेशा अलग से ही उबालिए, इन सब्जियों के साथ कभी भी मत उबालिए। ये है मेरी fourth tip and very important, क्योंकि जब भी आप गोभी इन सभी सब्जियों के साथ उबाल लेते हैं तो गोभी में एक अजीब सी स्मेल होती है, जिसकी वजह से आपकी भाजी में एक अजीब स्मेल आ जाती है। और फिर आप सोचते हैं कि यार वो जो मार्केट में एकदम अच्छी अच्छी खुशबू जो पाव भाजी की आती है वो हमारी क्यों नहीं आती है। तो आप इस मिस्टेक को एक बार अवॉइड करके देखिए, देन आपको रियलाइज़ होगा कि आप बिल्कुल मार्केट वाली ही पाव भाजी घर में बना पाएंगे। ये जो छोटी-छोटी सी टिप्स हैं ना, बड़े ही काम की हैं, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। और बस अब मैशर की सहायता से इन सभी सब्जियों को अच्छे से मैश कर दीजिए। आपको ये मैश करने में इजी होगा क्योंकि यहाँ पर हमने जो कढ़ाई ली है ये फ्लैट सरफेस की है। अब जो नेक्स्ट स्टेप आती है, आप इसका टेक्सचर देख रहे हैं अभी काफ़ी थिक है, तो कुछ लोग तो इसी स्टेज पर सोचते हैं कि भाजी बन गई, लेकिन नहीं, भाजी का टेक्सचर थोड़ा पतला होता है। तो आपको टिप्स क्या फॉलो करनी है, यहाँ पर आपको ऐड करना है पानी, लेकिन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि आपको पानी जो ऐड करना है वो होना चाहिए गरम-गरम। तो गरम पानी आप इसमें ऐड करते जाइए, इसको मैश करते जाइए और आप देखिए जैसे जैसे आप मैश करेंगे ये और थिक हो जाएगा। तो आपको इसका टेक्सचर मेंटेन करना है।
तो जितना आपको लगे कि अभी सब्जियों में और पानी की ज़रूरत है तो आपको थोड़ा थोड़ा पानी और ऐड करना है। तो मैं अभी इसको मैश कर रही हूँ और जितने पानी की मुझे ज़रूरत पड़ रही है उतनी बार मैं इसमें पानी भी ऐड कर रही हूँ, लेकिन ध्यान दीजिए कि गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। ठंडा पानी ऐड करेंगे तो भाजी वहीं की वहीं बिगड़ सकती है, इसलिए इस टिप को भी ज़रूर फॉलो कीजिए कि पानी डालते जाइए, इसको मैश करते जाइए और टेक्सचर को वहाँ तक ले आइए जहाँ तक आपको चाहिए। कलर देख रहे हैं कितना मस्त आया है, कोई एक्स्ट्रा कलर हमने ऐड नहीं किया, लेकिन कलर इसका एकदम वही है जैसे मार्केट में मिलता है और टेक्सचर भी आप देख सकते हैं एकदम मस्त वही मार्केट वाला आ गया है। तो इस बात पर एक लाइक तो बनता है ना, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और यहाँ पर आप देखिए भाजी बनकर है आपकी तैयार। लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दीजिए और इसको थोड़ा सा और पका लीजिए। फिर बस हम जल्दी से सर्व करेंगे pav bhaji, लेकिन उसके पहले हम पाव को भी सेक लेते हैं। pav bhaji के पाव सेकने के लिए मैंने निकाल लिए हैं पाव। आप जब भी pav bhaji के लिए बन यूज़ करते हैं तो कुछ इस तरह से इसको कट कीजिए, मीन्स लास्ट में थोड़ा सा हिस्सा जुड़ा रहना चाहिए और बाकी इस तरह से आप कट कर लीजिए। फ्रेश बन का यूज़ कीजिए, हमेशा बटर में ही इसको सेकिए। तो मैंने लिया है एक नॉन स्टिक पैन, उसमें ऐड किया है बटर, साथ में ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा pav bhaji masala और थोड़े से हरे धनिया की पत्तियां भी आप इस स्टेज पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको पाव को रखना है कुछ इस तरह से, दोनों तरफ से इसको अलट पलट करके सेक लीजिए और इसमें एक अच्छा सा कलर आ जाए, देखने में अच्छा लगे तो मैंने थोड़े से हरे धनिया की पत्तियां भी इसमें ऐड कर दी हैं और इसको अच्छे से सेक लिया है। pav bhaji masala डाला है तो पाव में भी फ्लेवर आ जाता है, इसलिए आप चाहें तो pav bhaji masala डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। ज़्यादा इसको प्रेस मत कीजिए, बस हल्का हल्का सा प्रेस कीजिए और लीजिए आपका ये बन भी हो गया है तैयार। अब जल्दी से हम चलते हैं सर्विंग प्रोसेस पर। वीडियो पसंद आई ना और जो टिप्स मैंने आपके साथ शेयर की हैं उनको ज़रूर फॉलो कीजिए। आप देखेंगे कि आपकी pav bhaji बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनने वाली है। Look at the texture, wow, कितनी बढ़िया भाजी का टेक्सचर आया है, कलर कितना बढ़िया आया है। The main point colour and texture. और जो टिप्स बताई हैं उनको फॉलो करेंगे तो इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आना है। लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा पनीर भी डाल दीजिए, लेकिन पनीर को आप अलग से फ्राई करके रखिए, क्योंकि अगर आपने इसी के साथ इसको मिक्स किया तो पनीर के पीसेस टूट सकते हैं। लास्ट में जब भी भाजी सर्व करें तो बटर ज़रूर डालिए, क्योंकि भाई बिना बटर के कहाँ मज़ा आता है पाव भाजी में। और लीजिए बन मैंने यहाँ पे सर्व कर दिए, प्याज यहाँ पे रख दी है और टेस्टी टेस्टी पाव भाजी हो गई है बिल्कुल तैयार। तो कैसी लगी आपको ये आज की टेस्टी बढ़िया चटाकेदार पाव भाजी की रेसिपी? कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं मिलती हूँ ऐसे ही एक और नए वीडियो के साथ। Until then bye bye and इस न्यू ईयर इस पाव भाजी को ज़रूर ट्राई कीजिए, नया साल तो बन जाएगा भाई।